हम लोग यहां इसमें इसमें रुखे हुए थे आज है पच्छे सारिक और यह हमारा तीसरा दिन है ट्रैक का मगत तिरह मेरा यात्रा का तीसरा दिन है और हमने बिल्कुल सामने यहां से सामने देख रहा हो तुंगनाथ वावा के लिए चोपता से ट्रैक स्टार्ट है तो बि तो मैं पहुंच गया हूँ रात को रुखाता एक रूम में तो बड़ा मुश्किल से अरेंज हुआ और बहुत जादा है मतलब तो पहले से आप ठीक जगह है आप रूम बुक कीजिए गए यहां पर तो अब स्थार्ट करते हैं बावत उगनाद का ट्रैक यह सामने को प्रणाद कर सकते हो अपना ट्रैक और पैदल भी जा सकते हो तो अब लोगने डंडा भी निलिया है और अचर भी निलिया है स्थे पैदल जा रहे हैं सीधे जय भोले नाच हर हर महादेव अभी मैं उपर से देख रहा हूं नीचे की तरफ दूप आ रही है यहां पर बादल हो रहे हैं जय बोले नाच हर हर महादेव करीब तीन किलोमीटर बट नीचे तो पतानी केमरे नजर आ रहा है नहीं आ रहा है नीचे गहरा ही गहरा एकदम कुछ नजर नहीं आ रहा है बहुत गहराई है को कि सबसे उंचाई पर जो है जो संकर जी का मंदिर है दुनिया का सबसे उचा हुआ यही है तुंगनात महादेव यह दर से रास्ता जो हम लोग जा रहे हैं बीस से लोग सौटकट भी ले रहे हैं पर सौटकट लेने में क्या नहीं है यहां से जब लोग चड़ते होते हैं तो थोड़ी सास भूल जाती है ऑक्सिएन की कमी है यहां पर दिक्कत होती है तो लगता ही शौटकट है वर उतनी देर में पहुंच पाऊगे उससे अधर रहस कर लोगे वहां यह बीच में चाय पानी कुछ करना है तो यह बीच में शॉप एक पढ़ी है अब तक उपर आगे और पता नहीं कितनी दूर है और साइड में पीचे देगा नीचे पूरे जो घास के मैदान जैसे ना नीचे यह गाय बगएरा चल रही है आप देखो बेड़ बग्रियां सब यह गाउं जैसा है तो यहां लोग रहे भी रहे हैं तो आई बीच में यह है ऐसे बनाए हुए रुखने के लिए और यह पानी बने पीने का यह है तिरती एक केदार आप इसको स्क्रीन को पाउस करके और पढ़ लेना समुत तल से 4000 मीटर की उचाई पहस्ते था है यह मंदिर और दो किलोमेटर उपर चंदसिला नाजी से दो किलोमेटर उपर यह है चंदसिला केदार खंड के अनुसार यह है जगह जहां चंदर माग को अपने छे रोग से मोक्ष के लिए भगवान संकर का तब किया था उन्होंने वाकि सारी चीज़े मैं पढ़ लेता हूं आप भी पढ़ लेना मैंने भी सोचा था भगवान तुम नाथ जी के दर्संग क अफिन चंदसिला के बारे में उसी के बरावर में आए है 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 कि यह है में पहले रास्ता है आप तो यह बना दिया गया पहले ट्रैकिंग के जो यहां से आते तो मेना इस फूरा कर लिया वो लास्ट संट सोटकट लिया था नीचे से यहां आया वीडियो भाई नहीं हालत खराब होगी इसलिए सबसे हुचाई पर मुस्किल ट्रैक तो गॉवर्मेंट ने इतनी सुमिला कर दिया है बट ट्रैकिंग का शौक भी पूरा हो जाएगा आप सौटकर ले सकते हो बारिस हो रही है तम मत लेना यह पानी जा रहा होता है बागी दर से कोई दिक्कत नही है बारिस में घचर वगएर आते हैं तो यह रास्तर सेफ है बिल्कुल इस पर लिखा हुआ है ना कि तुंगना चंदसला से जाने वाले तीर थ्यात्री ट्रैकर्स के अपर ध्यान दें बुग्याल मतलब ग्रास लेंड जो होते हैं ना घास के जैसे मैदान उनको मतलब से मर आप यहां आओगे यह तो पड़ी लोगे बट जब आप विलोग वगेरा वीडियो देख रहे होगे ना तो त्यारी से आओगे ना फाल्तों के चीज़ें नहीं करोगे बोर्ट पढ़ने से पहले है इससे मजा आएगा मजा तो आएगे यार मार देंगे टैंक वाई मजा तो आएगी जानवरों की उपर जा रहा है खुद से जाओगे तो मेरा तो भी मानना है कि अगर ट्रेकिंग कर मिले तभी जाओ नहीं तो मत जाओ यह लोग भाई लोग भी पता है नहीं कहां से यूपी से मैं भी तो यूपी से हूं ना मैं बड़े बरेली से हूं आप तो हमसे और दूर से आए दो गाजीपुर से बढ़े बनारस से आए हुए है और मजा आ रहा है ना अभी ट्रेकिंग में बीचे मेरे सॉटकर तो ले करके चलते रहो और देखो मुश्किल तो ट्रैक होगा ही क्योंकि सबसे उंचाही पर है महादेव तो ऐसे तो नहीं मिल जाएंगे तो मैं क्यों थोड़ी देर अब रैस्ट कर लिया भाई हमने बीच में और घर्मी ती हो रही है ना उपर यह ले आया है हम लो तो बस निका पानी की बोटल लाए तो थे खतम होगी थोड़ी सी और बेवे के पास थे भूट पानी कहीं नहीं है रास्ते में पाई यह आप आ गए उपर पानी की बोटल पचास रुपे की है यह मत देखना महंगी है कैसे आ रही है यह देखो मिले यह पैसे देखे यह बहुत बड़ी अगर थक जाओ तो रैस्पी कर सकते हो अराम से तो पी लगा सकते हो गर्मी जादा हो रही है तो पहले चंदर शिला और यह तुंगनात ना जाए पहले चंदर शिला जाओ अच्छा तुम अच्छा बंद हो जाते हैं बारा बजे कपाड़ बंद हो जाते हैं एक ब्लोगर भाई ये भी हैं देखो इसनल्च नाम से क्षब भी शुक्ति मेरा क्याना में ट्रेवलिंग कर नहीं है यह क्रीन करके में चैनल हो और यह तो बहां मेरे फैन पॉलोइंग जाते है तो लों को पता चल जाते है करता हूं तो अपने बस memory बना लेता हूं अचा अचा वह स्याधी रह जाती हैं तो किसी को basic information बता दिता हूं लोग कैते vlog बनाते रहते हैं वह जाते मगरू आइंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा लोग करते हैं लोग के विल्कुल बिल्कुल कुछ सही सही चीजे बता देता हूं मैं ऐसे नहीं कि भाई कुछ भी बता दिया नहीं ज़रूरी है अपने एक्सपरेंस करते हो बस बात खत्म कि यह बहुत दूर थे चले जा रहा है क्योंकि लोकल लोग के साथ ही लग लेते हैं यह बोटी यह पहाड़ी यहां के डॉक्स होते हैं कि पीछे देखो आंटी अच्छे आजए और अंकल देखो लोग ठख जा रहे हैं लोग पीछ देखे मेने विड़ी पीडियों में पीछे देखों फच्छों पर बैठ के आ रहे हैं अब हम्हां कैसे आ रहे हैं कुछ तो जोस आना चाहिए कुछ जबनाइब आरे तो मता ज और चारो धाम करके आ रहे हैं पूछेंगे और अभी भी मतला पूरा जाने का चंद्रसिला जाओगे आप यह होती है इस्प्रेग तेल्गु में जो भी तेल्गु वाले देख लेंगे योगिनाद कर लिया करके आगे काद तुंबरनाद के नेस्ट तुंबरनाद के बाद विजेनगरम नंचे आप कहां से आई हो आई है पार्देवर प्रसाद चोधरी यह कोई जगह है मुझे नहीं बता क्या रहा कोई कोई कम्यूनिकेशन गया पादर यूपिकर इफ यूजिए इस्प्रामी तु जाए शिप्शंकर यह पीछे खाई बहुत गहरी है और यह सब लोग अभी ट्रेक पे जा रहा है हम भी रास्ते में उपर ही चलने का है अभी यह रास्ते में व्यूज जो आ रहे हैं अच्छे हैं बाद लों की विजए से कुछ दिख नहीं पा रहा होगा अंदाजा नहीं बिल्कुल उपर आके आप रुकने रुकना चाहते हो तो होटल भी चंदसला ट्रेक करके जो लोग लेट हो जाते हैं रात हो जाती है तो यहां पे आके होटल भी ले सकते हैं सामने जो दिख रहे हैं वाई यहां होटल रूम्स थोड़े महंगी ही रहते हैं पढ़ा 15 बीच बीच में है नेटवर्क बड़ जहां पर यह लोग लेते नहीं है यह सिर्फ कैश लेते हैं क्योंकि इनको निकालने में दिख्कत होती होगी बैंक बैंक से अभी धुंद हो गई समय बादल आ गया और ठंडा भी हो गया मौसम उपर आके एकदम तो यहां मौसम एकद एक है लास्ट में उपर जाके अभी तक मिला है हमें तनका नंबर वगेर नोट कर लूंग अगर लाइन लग रही है यहां से अब लाइन में लग जाएंगे थोड़ी देर की लाइन है दर्शन करके फिलोटते हैं परसाच चढ़ाते हैं बाबा का हर हर महादेव मगर जितन लाइन होती है उपर पहुंच जाते हैं सारी दूर हो जाती है तुंगनाथ बाबा पहुंच गया वो देखिए सामने बस क्याब लॉटते वागे मनाऊंगा मंदिर में नहीं बनाऊंगा मैं कोई वीडियो है यहां पर आओ खुद दर्शन करो बहुत लंबी लाइन लगी ह हुए है इच्छे भी है कि अच्छे से दर्शन हो गए और फीछे इतना बढ़िया मंदिर सारी थकान दोर हो गए यहां आगे अब लोगों पी मैंने करा दिये मंदिर के अंदर आके खुद कर सकते हो आप और पूजा पाट अपना प्राइवेट है बाकी बहुत अच्छी वाइप साती है और बहुत उचाई है तो बहुत अच्छा लग रहा है दर्शन करने के बाद एक बाद जरूर आई है तुंगनात महादेव के दर्शन करने तो अभी मैं से उपर जाओंगा चंद्रसिला जो की करीब 2 किलोमेटर उपर है तो वह भी ट्रैक करना है तो यह वाला विलोग यहीं करता हूं इसके करना हूं पुछ करूं तो सारी चीजें वह आपको यहां धीर धीर अपडेट देता रहता हूं